कुशन वाइज NCRT सॉल्यूशन की नेक्स सीरीज में हमारा आज का नेक्स कुशन है एक्सरसाइज 5.1 का कुशन नमबर 7 तो इसको समझते हैं तो कुशन क्या करा है find all the point of discontinuity यह जो function define है यह किन-किन point of discontinuity से इसको समझते हैं तो उसके लिए आओ समझते हैं तो first of all हम क्या रखा करते हैं इस function को simplest form में समझते हैं उसके लिए एक land draw की हमने अब यह function किन-किन point पर breakable है उन point को लिखते हैं तो यहाँ पर minus 3 और 3 point दिखा तो minus 3 first पहले आता है और 3 बाद में आता है ठीक है अब इसका कहना है कि minus 3 से minus 1 minute तक यह function जो define है एक्स की value जो minus 3 से छोटी है उनके लिए यह define क्या है mod x plus 3 define और minus 3 और 3 के middle में यह define एक्टा minus 2x और x get than 3 के लिए define है इधर 6x plus 2 यह 3 से greater यह middle में और यह less than minus 3 ठीक है अब mod function आया है इसमें तो mod function को simplest form में लिख लेते हैं कि आपको पता है कि जो mod function होता है mod x इसको equal 0 रखा और x value में लेगी बटे हैं से 0 अब 0 के left में इधर यह minus x होता है और right में यह plus x होता है तो इसको आपको आगी के लिए याद रखना कि mod x 0 से less पर minus x होता है और 0 से greater पर x होता है तो इसलिए यह minus 3 इधर आया देखो मानस 3 कहा होगा बेटा कही ना कहीं होगा तो मानस 3 से इधर कैसा होगा यह minus xprofshow ने लेंगे जाएगा minus x plus 3 तो इस पार्ट में यह function क्या है minus x plus 3 polynomial form में आ गया ठीक है polynomial function बनी है और यह भी polynomial function है और य भी polynomial function करना है अब हमारे पास किस तरह है निसमीट से लेगे 30 नोसी माल लेंगे मानस 3 से 3 तक बहुत सारे पॉंट है इनको C मान लेंगे और 3 से लेके प्लस इंफिनिटी तक बहुत सारे पॉंट है इनको C मान लेंगे ठीक है ये function हमारा define हो गया अब continuity कहां से करेंगे इन बहुत सारे पॉंट उपर जो मानस 3 के बीच में है और next मारा 3 से मानस 3 से 3 और 3 से प्लस इंफिनिटी तो 3 टाप के पॉंट तो ये है और 1 मानस 3 और 3 पर तो मारा कितने केस बने विटा 1 2 3 4 5 5 केस में इसकी point of descriptive check किये जाएंगे ठीक है तो case first start करते हैं तो case first हमारा क्या है कि ये वाला यहां लेकिंगे let x equal c ठीक है ये c कैसा बीचा लेस देन मानस 3 और इसके लिए जो function value है fx क्या define है इधर minus x plus 3 ये function इस दर define है इस c के लिए तो अब ये अकेला function है तो अकेले function के लिए आपको बताया है कि first part होता है sir limit निकालना तो limit निकालेंगे limit x tends to cfx equal limit x tends to c इस function की value रख देंगे तो minus x plus 3 function value है और polynomial function होने कारण x की value रख देंगे limit value निकालने के लिए तो ये limit value आ जाएगे हमारी minus c plus 3 और second part होता है sir इसका function value निकालना तो fc value निकाल लेंगे fc value क्या होगी minus c plus 3 तो ये function value और limit value save आएगे यहाँ पर लख देंगे limit x tends to cfx equal fc ठीक है ये implies कर देगा तो इस पर ये continuous होगे fx is continuous ठीक है fx is continuous ठीक है तो continuous कहाने के लाँ बटा x equal c x equal c c जो हमारी belong करती है minus infinity के minus 3 कर ठीक है ये continuous हुआ अब next point है minus 3 solve करना तो इदर x equal second point हमारा x equal minus 3 second case इसको solve करते हैं आपको वताया किसी point के left में अगर अलग function है right में अलग function है तो उसमें LHR RHR limit निकाली जाती है तो फैला point हमारा LHL value लिका हुआ ठीक है बटा तो अब LHL का हम formula लिखेंगे formula क्या होता है limit x tends to minus 3 इदर minus लगा देते हैं left limit के लिए और यहां फरक्ते हैं function अब function value पुट कर देंगे बटा तो limit x tends to minus 3 के लिए function क्या है left side में तो function minus 3 के left side में यह defined है यहां पर लिख देंगे minus x plus 3 अब solve कर लेंगे क्या है विटा है polynomial function तो value पुट कर देते हैं x की तो minus पहले से लगा आए एक minus 3 पुट करेंगे तो यह क्या हो जाएगा plus 3 और plus 3 बात में दे रखा है तो यह answer आजाएगा 6 second part second part क्या निकालेंगे sir हम RSL तो RSL का formula लेखेंगे formula क्या होगा limit x tends to minus 3 plus fx और function value पुट कर देंगे विटाब limit x tends to minus 3 plus का mean right side का function value तो क्या है यह minus 2 x ठीक है अब solve कर लेंगे तो क्या हैगा minus 2 multiply minus 3 और answer जाएगा 6 और third part होता है इसमें function value f minus 3 निकालेंगे तो minus 3 कहां पर solve करेंगे sir तो जहां पर equal दे रखा है उसमें यह value put कर दी जाती है तो यह mod में दे रखा है minus 3 plus 3 आपको पता है mod का mean होता है plus value और plus 3 यह answer जाएगा 6 तो यह 3 value same आई है यह लिख देंगे lhl equal rhl equal f minus 3 तिनों same आए तो implies कर देगा fx is continuous ठीक है किस पर x equal minus 3 पर यह continuous निकला इधर भी यह continuous निकला अब third case है हमारा यह वाला c जो minus 3 और 3 के बीच में आता है इस पर तो third case है x equal यह हमारा c जो कैसा है विटा यह minus 3 और 3 के बीच में यह हमारा third case तो इसमें लिखेंगे हम कि यह जो c है यह जो c हमारा वो कैसा है यहां पर लिखेंगे let x equal c जो 3 और minus 3 के बीच में ठीक है अब इस c के लिए जो function है वो function define है minus 2x यह function define और इसके लिए बीचा c के लिए क्या निकाला करते है अकिले function के लिए limit और function value direct limit निकालेंगे तो लिखेंगे limit x tends to c fx equal limit x tends to c function value क्या है minus 2x और यह value c के रख देंगे बीचा limit निकालने के लिए यह जागा minus 2c और second part क्या होता है function value fc value तो fc क्या हो जाएगी यहाँ पर minus 2c है लिख देंगे limit x tends to c fx equal fci ठीक है तो इंप्लाज कर देगा fx is continuous at x equal c जो कहां बलों करता है minus 3 से 3 तब तो इधर भी continuous हो गया इधर भी मांस 3 पर continuous था इधर भी continuous अब हमारा number आएगा next 4 point वीटा क्या x equal इस 3 पर solve करना ठीक है x equal 3 के लिए करेंगे तो इसके लिए function value left side में और right side में अलग-अलग है तो वही हमारा LHL और RHL वाला case तो फर्स्ट point LHL तो LHL के लिए क्लिए क्या निकालेंगे sir left hand limit 3 पर वो लिखते है minus धर और यहां लिख देते हम function और function समझते हैं क्या दे रखा है 3 के left में क्या है minus 2x तो यहां लिख देंगे minus के 2x और solve करेंगे minus 2 multiply 3 और यह answer आ जाएगा minus का 6 second point sir second point निकालते हम RHL तो RHL के लिए limit value limit value क्या है limit x tends to 3 plus fx और यहां पर function value रख देंगे sir limit 3 x tends to 3 और 3 के right में है 6x plus 2 और simplify करेंगे तो यहां solve हो की मिलेगा 6 multiply 3 plus 2 और यह कितना हो जागा बटा 18 plus 2 equal 20 तो LHL और निकल गे हमारे और थर्ड पार्ट क्या होता है function value function value f3 पर case निकाल लेंगे sir तो जहां पर equal दे रखा उसमें put कर देंगे 6 multiply 3 plus 2 और यह जाएगा 20 तो यहां पता चला कि LHL not equal RHL LHL RHL equal नहीं है ठीके तो आग इस check जो यह function है इसकी मतलब नहीं है यहीं से हो जाता है के fx is not continuous तो इस case में continuous यह नहीं है x equal 3 पर continuous नहीं है तो एक point तो यह मिले गया अब यह c रहे गया last वादा ठीक है बटा तो इसको सबस्ते हमारा 5th case रह गया x equal c greater than 3 ठीक है और इसके लिए 3 के लिए जो c इस तरह का 3 से greater है उसके लिए फंक्शन है उसको लिखा करते हैं पर फंक्शन है 6x plus 2 तो अकिला फंक्शन है तो सर आपने बता रखका कई बार तो direct limit value limit x tends to 3 fx equal c पर निकालने बटा है न 3 नहीं c तो limit x tends to c fx और fx value पूट कर देंगे सर limit x tends c fx value धर है 6x plus 2 और यह c value रख देंगे यह हो जाएगा 6c plus 2 यह function value limit value आगे सर और आगे हमारा second point function value fc तो इसमें c put कर देंगे 6c plus 2 हो जाएगा c तो यह तो easy समझ में आ गया तो है ना अब तो समझ में आ गया हो बिलकुल इस तरह question cash solo करने है तो यह दोनों equal आगे limit value limit x tends to c fx equal fc limit value implies कर देगा fx is continuous ठीक है तो इस case में continuous हुआ और 3 पर discontinuous आया है ना continuous नहीं है तो all point of discontinuity क्या हो गए तो यहाँ पर लिख देंगे next आगे discontinuous point discontinuity point लिख दू discontinuity point क्या है x equal 3 ठीक है बटा यह x equal 3 discontinuous point आया वागी सब किस तरह स्क्राइड point है continuous ठीक है तो इस तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल सीचे जट्टारी को लाइक शेर और सस्क्राइब और सस्क्राइब